सो भाई आज हम कर रहे हैं Star Wars Outlaws का रिव्यू, जो मैं मानता हूँ भाई पूरे एक महीने लेट आ रहा है, बट हम चाहते थे कि यार रिव्यू करें ना तो अच्छे से करें। जहां न्यूरोमैंसर ने 42 आवर्स बिताए हैं इसे खेलते हुए, जिसका मतलब उन्होंने गेम की मेन क्वेस्ट, अनगिनत side quest, multiple intel missions और कॉन्ट्रैक्ट सब पूरे किए हैं। और हाँ, इतना टाइम किसी भी गेम में बिताने के बाद ये बात तो पक्का है कि गेम इंटरेस्टिंग तो है। अब न्यूरोमैंसर ने मेरे से शुरू में ही कहा था कि यार ना गेम खेलने में उतना मजा नहीं आ रहा, बट तब उन्होंने सिर्फ एक दो घंटे ही खेला था। So after spending more time जब उन्होंने नए फीचर्स एक्सप्लोर करे तो उन्होंने खुद बताया कि यार अब इंटरेस्ट आ रहा है खेलने में। मैंने पूछा कि ऐसा कैसे हो सकता है, जब पहले पसंद नहीं आई तो बाद में कैसे पसंद आ रही है गेम। तो उन्होंने 2016 की गेम डेड राइजिंग 4 का एग्जाम्पल लेकर समझाया, जिसे मिक्स्ड रिव्यूज मिले थे। आईजीएन ने 8.1 दिए थे और गेम स्पॉट ने सिर्फ 7। बट जब गेम की क्रिसमस थीम्ड लोकेशन आई जो थोड़ी सी गूफी थी, ज़ॉम्बीज इन्फेस्टेड सिटीज थे, मैक सूट्स थे, तो ओवरऑल गेम खेलने में उन्हें काफी मजा आया। और Star Wars Outlaws भी कुछ ऐसा ही है। सो आज जानते हैं उन्हीं के लेंस से कि first ever open world Star Wars game में क्या अच्छा है, क्या बुरा है एंड उन्हें फाइनली ये कैसा लगा। पहली बात तो ये है कि गेम की सेटिंग स्टार वॉर्स के यूनिवर्स में, पर एक गैलेक्टिक सिविल वॉर के दौरान होता है। मूवीज की बात करूँ तो ये एम्पायर स्ट्राइक्स बैक और रिटर्न ऑफ द जेडाई के बीच सेट है, जहां काफी जेडाई या तो मारे गए थे या छिपकर अंडरग्राउंड हो गए थे। ऐसे में गेम की प्रोटैगनिस्ट के वेस्ट, जो कि एक थीफ है, वो ना कभी कभी छोटी मोटी चोरी चकारी करती रहती थी, बट उनमें से एक जॉब गलत चली गई और जल्दबाजी में उसे अपनी स्पेसशिप ट्रेल ब्लेजर में भागना पड़ा। तो शारा नाम के एक प्लेनेट पे वो अपने क्यूट कंपेनियन निक्स के साथ है, बट वहां दो Syndicate फैक्शंस के बीच एक वॉर चल रही है। इस दौरान एक आउटलॉज अपने ग्रुप में के वेस्ट को शामिल कर लेता है और अब उसको एक खुद की क्रू फॉर्म करनी पड़ेगी एक बड़ी हाइस्ट पुल ऑफ करने के लिए। स्टोरी एक्चुअली में अच्छी है, जो न्यूरोमैंसर ने एक्सपेक्ट नहीं करी थी। एंड बात साफ है कि गेम की राइटिंग अच्छी है, पर वो कनेक्टिंग डॉट्स थोड़े से स्ट्रक्चर्ड नहीं लगते। अब Outlaws ना प्राइमरीली एक स्टेल्थ बेस्ड गेम है, जहां आपको एरियाज को इन्फिल्ट्रेट करना पड़ता है एक स्पाई की तरह। Ubisoft के दूसरे स्टेल्थ गेम्स जैसे कि स्प्लिंटर सेल में आपको स्टेल्थ मैकेनिक्स मिलते हैं, like dark and light mechanics या साउंड मीटर या एक स्नेक कैमरा जिससे आप एनिमीज को टैग कर सकते हो। Outlaws में भी ऐसे मैकेनिक्स हैं, पर एक क्यूट कंपेनियन के रूप में जिसका नाम है निक्स। जैसा मैंने बताया, निक्स के का कंपेनियन है एंड इसके पीछे भी Outlaws में एक इमोशनल बैक स्टोरी है। के और निक्स की केमिस्ट्री सच में हार्ट वार्मिंग होती है। जब आप स्पीडर चलाते हो तो निक्स बैक सीट पर सवार होता है, जब आप कहीं क्लाइंब करते हो तो निक्स आपके कंधे पे होता है और निक्स काफी यूजफुल भी है। वो आपके लिए वेपन्स, हेल्थ पैक्स और ग्रेनेड्स को दूर से उठाकर ला सकता है। किसी एनपीसी से एक जरूरी आइटम जैसे कि की कार्ड्स भी चुरा सकता है, किसी बंद दरवाजे को आपके लिए खोल सकता है और स्टेल्थ के वक्त वो आपके आसपास के एनिमीज को डिटेक्ट कर सकता है, अलार्म को सेबोटाज भी कर सकता है, एनिमीज के सामने मरने का नाटक भी करता है ताकि वो डिस्ट्रैक्ट हो जाए और के उन्हें मार सके। यहाँ तक कि अपने क्यूट दांतों से उन पर अटैक भी कर सकता है। चलो ये तो हो गई नेक्स्ट की बात। अब देखते हैं कि हमारी प्रोटैगनिस्ट ये क्या क्या कर सकती है। अब के ना स्टेल्थ और कॉम्बैट एलिमेंट्स को मिक्स करती है, पर कॉम्बैट डिस्कस करने से पहले गेम को ना कुछ चीजें इंटरेस्टिंग बनाती हैं। जैसे गेम में साइड एक्टिविटीज भरी पड़ी हैं, कहीं आप वर्चुअल घोड़े पे बेटिंग करते हो, कहीं ज्यूक बॉक्स होता है और आप इन गेम म्यूजिक को बदल सकते हो, कई जगह वर्चुअल वीडियो गेम्स होते हैं, वही पुराने वाले रेट्रो वाले गेम्स जिन्हें आप खेल सकते हो, और कहीं एक्चुअल स्पीडर रेसेस भी होती हैं। आप अलग अलग प्लेनेट को अपने ट्रेल ब्लेजर में नेविगेट करोगे इंटेल के लिए। अभी Side Missions आपको ऐसे ही नहीं मिलते, कहीं आपको किसी से जाके बातचीत करनी पड़ती है या फिर किसी की बातचीत को छुपकर सुनना पड़ता है, कहीं आपको अलग अलग लोकेशन को इन्फिल्ट्रेट करके कीज ढूंढनी पड़ती है जिससे कि आपको किसी सीक्रेट लोकेशन का या फिर ब्लैक मार्केट का पता लग सके। तो कहीं आपके स्पीडर के लिए अपग्रेड्स भी मिल जाते हैं। वैसे एक स्टेल्थ गेम होने के नाते ना यहाँ काफी हैकिंग और पजल सॉल्विंग भी है। क्लोज डोर्स के टर्मिनल को हैक करने के लिए ट्रायल और एरर मैकेनिक्स होती है, स्लाइसिंग डिवाइस की जरूरत होती है, पर गेम ये डिवाइस आपको यूं ही नहीं दे देगा। इसके लिए आपको एक्सपर्ट इंटेल Side Missions करने पड़ते हैं। कुछ लॉक्स को खोलने के लिए ना आपको लॉक की रिदमिक बीट्स को भी मैच करना पड़ता है और आइटम्स की तरह ही गेम में एबिलिटीज भरे पड़े हैं, पर ये सब एक्सपोर्ट इंटेल मिशन को करने से ना आपको मिलते हैं। कुछ मेन मिशन से भी अनलॉक होते हैं, पर ज्यादातर अनलॉक्स ऑप्शनल ही होते हैं। इसलिए रिव्यू के लिए न्यूरोमैंसर ने बताया कि कुछ मिशन डिफिकल्ट हो रहे थे तो उन्होंने एक्सपर्ट मिशन के थ्रू इन मिशन को आसान बनाया, जैसे कि स्मोक बॉम्ब अनलॉक करना या स्पीडर में बूस्ट और जंप की एबिलिटी अनलॉक करना। अब स्टार वॉर्स में अलग अलग प्लैनेट्स तो हैं, तो उनमें अलग अलग क्राइम सिंडिकेट्स भी होती हैं, जैसे कि फैक्शंस। आप उनका भरोसा जीत कर काफी एरियाज आराम से एक्सप्लोर कर सकते हो, पर साथ ही साथ आपको कुछ अमेजिंग आइटम्स, चार्म्स और आउटफिट्स भी मिलते हैं। इससे गेम में रेपुटेशन सिस्टम मिलता है और गेम प्ले थोड़ा डायनामिक भी हो जाता है। यहाँ चॉइस और कॉन्सिक्वेंसेस भी होते हैं। गेम में किसी भी Syndicate के पास से आप एक जॉब उठा सकते हो, पर आपको हमेशा उनको धोखा देने का भी ऑप्शन मिलता है, बिल्कुल एक पॉलिटिशियन की तरह। सो ऐसा करने से एक के पास तो आपकी रेपुटेशन कम हो जाएगी, बट दूसरे के आगे बढ़ जाएगी। तो अगर आपको लगे कि यार किसी एरिया में सिक्योरिटी बहुत टाइट है, तो आप उस फैक्शन के जॉब्स कर सकते हो, कुछ क्रेडिट्स कमा सकते हो एंड बेहतर गियर भी अनलॉक कर सकते हो और गेम को अपने लिए आसान बना सकते हो। ये सिस्टम इस गेम की थीम पर भी सूट करता है, because यहाँ आप एक आउटलॉ हो, एक चोर, सो आपको जिससे ज्यादा फायदा मिलेगा आप उसकी तरफ झुक जाओगे। अब विजुअल्स को अगर हम देखें तो हाँ, कहीं हिट और कहीं मिस लगेंगे, बट हाँ स्टार वॉर्स की World Building काफी इमर्सिव है और ये हम गेम के अलग अलग विस्टास और एनपीसी बिहेवियर में भी देख सकते हैं, जो आप गेम में शुरुआत से ही नोटिस करोगे। भागते हुए लेफ्ट में एक टीवी होगा जो कि कैमरा सर्विलेंस की क्लिप्स को दिखा रहा है, वहीं एक कुक खाना तैयार कर रहा है। अंडरवर्ल्ड की जो लोकेशन है वहां उसका कसिनो वाला Environment काफी ऑथेंटिक लगता है। कभी घूमते हुए एक रसोई में चले जाओगे जहां थालियों में एक्सॉटिक जानवर मिलेंगे, बारबेक्यू ग्रिल्स हैं, एक कुक है जो कि मीट को परोसने के बाद अपने हाथ साफ कर रहा है, मार्केट प्लेस में लोग खरीदारी कर रहे हैं, भावतोल कर रहे हैं, कोई एलियन मैकेनिक चीजों की मरम्मत कर रहा है, कहीं एक रोबोट जमीन साफ कर रहा है, तो कहीं और कोई ट्रांसफॉर्मर या फिर हवरक्राफ्ट को रीबिल्ड कर रहा है। आप ना कहीं पर बस कुर्सी बैठ कर इन चीजों को देख सकते हो कि यार इस दुनिया में चल क्या रहा है। सो हाँ, ओपन वर्ल्ड के हिसाब से एनपीसी बिहेवियर वाकई में टॉप नॉच है। अब आते हैं ओवरऑल बायोम्स में, तो एक बात समझ लो, स्टार वॉर्स के यूनिवर्स में अनगिनत बायोम्स हैं और यहाँ पर भी काफी अलग अलग बायोम्स हैं। पहले कैंटोनिका है जहाँ गैम्बलिंग खूब चलती है और क्राइम और करप्शन भी बहुत कॉमन है। तो सारा एक सवाना जैसा है जहाँ लेक्स हैं, वाटरफॉल्स हैं, अलग अलग फ्लोरा फौना है और ऐसा लगेगा कि दुनिया बादलों से घिरी हुई है। वहीं कहीं एक बर्फीला वेस्टलैंड भी है जहाँ नए गैंग्स हैं, एनपीसीज हैं, इलीगल वर्कशॉप्स हैं और एंशिएंट टेम्पल्स भी। इससे हटके एक रेगिस्तान भी है जहाँ के एनपीसीज अलग लगते हैं, उनकी डेली एक्टिविटीज भी अलग है। वैसे गेम को एक्सप्लोर करने में ना अपनी स्पीडर बाइक पे अलग ही मजा आता है, जिसमें एक्चुअली में व्हील्स नहीं लगे होते। और यार गेम में व्हीकल्स का साउंड डिजाइन एक्चुअली काफी अच्छा है। चलो ये तो बात हो गई बाइक की, अब बात करते हैं इंटरप्लानिटरी ट्रैवल की। सो देखो, मैं और न्यूरोमैंसर दोनों ही साईफाई जॉनरा की बुक्स, मूवीज और गेम्स के फैन हैं। Interstellar, the Martian, Star Trek और अपोलो 13 मूवीज बहुत पसंद है और इसीलिए मानना पड़ेगा कि Star Wars Outlaws का इंटरस्पेस ट्रैवल एक्चुअली में अच्छा है। आप अपने ट्रेल ब्लेजर स्पेसशिप को टेक ऑफ करते हो, बिना किसी लेंदी कटसीन के स्पेस में पहुंच जाते हो, मतलब पूरी जीरो ग्रेविटी वाली फीलिंग आती है। आप चाहो तो अपने नेक्स्ट प्लेनेट तक मैनुअली नेविगेट करो या फिर हाइपर ड्राइव एक्टिवेट कर लो जिसमें एक पंच का ऑप्शन मिलता है।
दोनों में विजुअल स्पेस नट्स को पसंद आएंगे और ट्रेल ब्लेजर को कंट्रोल करना भी काफी अच्छा महसूस होता है। अब यहाँ तक वीडियो देखकर आपको लग रहा होगा कि यार गेम तो अच्छा लग रहा है सुनने में, सो प्रॉब्लम्स कहाँ हैं? वेल, अब उन्हीं की बात करते हैं और आपको साफ साफ बता देंगे कि यार हमें क्या क्या पसंद नहीं आया या वो फीचर्स जिनमें इंप्रूवमेंट की जरूरत है। जैसे स्पीडर में नेविगेशन तो मजेदार है, इस पर आपको एड्रेनलिन रश का शॉट मिलता है जिससे आप एनिमीज को टैग करके उन्हें मार सकते हो और बेस्ट पार्ट है कि आप इन्हें बाइक पर बैठ के भी कर सकते हो। बट that's it, आप अपने स्पीडर पे बैठे बैठे फ्री एम शूट नहीं कर सकते, जो कि बहुत ही बड़ी कंप्लेंट है हमारी, क्योंकि यार आज के Open World Games में ये तो बहुत ही बेसिक फीचर होता है। दूसरी बात, हम जानते हैं कि यार गेम स्टेल्थ फोकस्ड है और आप अपने हैंड गन या फिर ब्लास्टर को कस्टमाइज कर सकते हो, जो गेम में इलेक्ट्रिक और आयन या गन शॉट्स और प्लाज्मा या एक पावरफुल मैग्नम शॉट जैसा ऑप्शन देता है, पर आपको बस यही एक गन मिलती है। हाँ, गेम में आप कुछ कॉम्बैट सिनेरियोज में एनिमीज के वेपन्स को उठा सकते हो, पर अगर आप कोई एक्शन कर लेते हो जैसे कि लैडर पे चढ़ना या फिर अपने स्पीडर पे बैठ जाना, तो ये आपके हाथ से गिर जाती है। हमें समझ नहीं आया भाई एक स्नाइपिंग गन को लेकर आप किसी लैडर पे क्यों नहीं चढ़ सकते जहाँ पे एक वेंटेज पॉइंट होगा और वहां से आप दूर से मार पाओगे एनिमीज को, वरना कम से कम आरडीआर की तरह अपने बाइक पे तो वेपन स्टोर करने का ऑप्शन दे देते। और के यहाँ पर हेविली आर्मर्ड स्टॉर्म ट्रूपर्स को एक थप्पड़ मार के बेहोश कर देती है, जो मुझे और न्यूरोमैंसर को काफी फ्लिमसी लगा और थोड़ा फनी भी। एनिमीज ना बुलेट स्पॉन्ज जैसे लगते हैं और शूटिंग से तो हम बहुत ही ज्यादा डिसअपॉइंटेड है, खासतौर पर जब ये गेम डिवीजन को बनाने वाले स्टूडियो ने ही बनाई है जिसकी शूटिंग जबरदस्त थी। बाकी यहाँ पर अनलॉकिंग पजल्स कुछ ज्यादा ही है। न्यूरोमैंसर पहले एक डोर को अनलॉक करते हैं वो रिदम पजल के साथ, तो उनके पास एक चेस्ट मिलती है जिसमें भी सेम पजल है। उसके बाद एक और दरवाजा मिलता है जिसमें सेम पजल है। कितनी बार करेंगे एक ही पजल को। फिर गेम के बायोम्स इतने प्यारे हैं, स्पेस ट्रैवल और डॉग फाइट्स में कितना ज्यादा मजा आ रहा है, पर कटसीन्स के बाहर करेक्टर्स पता नहीं क्यों कितने अगली लगते हैं और के के करेक्टर मॉडल को देख के लगता है कि उस पर ज्यादा ध्यान ही नहीं दिया गया या फिर उसे इंटेंशनली ऐसा बनाया गया है। अब अगर आपको मेन करेक्टर ही अजीब लगे, चार्मिंग ना लगे, उसकी पर्सनालिटी पसंद ना आए, तो गेम में 40 प्लस आवर्स बिताना एक बोझ जैसा भी लगेगा। न्यूरोमैंसर को भी लगा कि यार गेम में ना बहुत ज्यादा पॉलिशिंग की जरूरत है। वैसे तो Ubisoft ने हाल ही में अनाउंस किया था कि गेम प्ले को पॉलिश करेंगे, quality of life changes add किए जाएंगे एंड होपफुली कॉम्बैट को भी बेटर बनाया जाएगा। I think के के character model and stealth game play को भी इंप्रूव करने की सख्त जरूरत है। Then game के वो डिफरेंट वर्जन, सीजन पास तो एक अलग ही इशू है। इवन इंडिया में प्राइसिंग की बात करें तो यार गेम फिफ्टी सिक्स हंड्रेड रुपीज का है डिजिटली, वो भी standard edition, which is too much यार। इससे हजार रुपए कम में तो आपको ब्लैक मिथ वुकोंग मिल जाएगा। सो भला कोई ये गेम खरीद कर क्यों खेलेगा? बहुत लोगों ने तो शायद Ubisoft प्लस से ही इसको खेला होगा। वैसे अगर बात हो ही रही है तो ये भी मेंशन करना इंपॉर्टेंट है कि यार गेम को सिर्फ चार साल में ही बनाया गया है, जो इस स्केल के Open World Game के लिए काफी कम है। जैसे दूसरे गेम्स को देखें तो एवाटार फ्रंटियर्स ऑफ पेंडोरा को सात साल में बनाया गया था। अब आप कह सकते हो कि फिर भाई असैसिन्स क्रीड जैसे गेम्स तीन चार साल में कैसे बन जाते हैं, तो देखो उनका केस अलग है, वो उनकी खुद की आईपी है, बहुत कुछ वो रीयूज कर सकते हैं। बट लाइसेंस्ड गेम्स में आप सब कुछ स्क्रैच से बना रहे हो, इसलिए मुझे लगता है कि चार साल तो बहुत कम टाइम दिया गया। स्पेशली अगर आप देखो तो Star Wars Outlaws पे अराउंड सिक्स हंड्रेड डेवलपर्स ने काम किया था। एंड अगर मैं इसे दूसरे गेम से कंपेयर करूं जैसे कि असैसिन्स क्रीड वैल्हैला या फिर आर डी आर टू जो कि रॉकस्टार का गेम है, उसमें टू थाउजेंड के करीब लोगों ने काम किया था। सो आप इससे अंदाजा लगा सकते हो कि Outlaws को कितना ज्यादा कम रिसोर्सेज दिए गए हैं। एंड अगर इसे ही एक दो साल का थोड़ा और टाइम मिल जाता तो मे बी ये बेटर गेम निकल के आता।
अब देखो Final Verdict की बात करें तो गेम अच्छी है बट एवरेज ही, कुछ खास नहीं है और कुछ खराब भी नहीं है। ये बस एक काफी सेफ गेम है जिसमें निक्स और गेम प्ले मैकेनिक्स जान तो डालते हैं पर इनमें वाव फैक्टर नहीं है। खेलने में मजा आएगा पर हम सबको ये रिकमेंड नहीं कर सकते, इसलिए हम इस गेम को एवरेज रेटिंग ही देते हैं 6.5 की। अगर आपने भी ये गेम खेला है तो बताओ कि आपका क्या ओपिनियन है। अगर रिसेंटली हुए सोनी के स्टेट ऑफ प्ले की 20 बिगेस्ट अनाउंसमेंट्स के बारे में जानना है तो उसके लिए लेफ्ट वीडियो पे क्लिक करो और जीटीए 6 के कुछ लीक्स के बारे में जानने के लिए राइट वीडियो देखो। ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए भाई keep gaming and keep gossiping.